हालो फ्रेंड्स विल्कम बैक टू मैं यूटूब चैनल परी हेल्थ एन व्यूटी आज मैं आप लोगों के साथ सेर करने वाली हूँ अपने स्किन को मकमली और सॉफ्ट बनाने के कुछ घरेलू उपाए लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इस रेमेडी के लिए मैं ले रही हूँ आम आम बिल्कुल पका होना चाहिए आम को अच्छी तरह से साफ करके इसका गूदा निकाल ले और गूदे को मसल ले आप चाहे तो इसे ग्राइंडर में भी पीश सकते हैं अब मैं इसमें एड कर रही हूँ एक चम्मच सहद देन एक चम्मच दूद की मलाई अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले आमिंसी पाया जाता है जो की जरूरी कोलेजन का निर्मान कर तवचा में कसाव लाने में मदद करता है या हमारे चेहरे से ब्लैक हेर्स को हटाता है रोजबरा की धूल गंदगी और परदूसन की कारण तवचा पर होने वाले ब्लैक हेर्स खुपसूर्ती में दाग लगा देते हैं इस समस्या को दूर करने के लिए आम बेहद ही फायदिमन्द है या हमारे चेहरे से डेट सेल को रिमूव करता है हमारे स्किन के लिए स्क्रब का काम करता है और हमारे स्किन को बिल्कुल सॉफ्ट और मकमली बना देता है तूसरा मैंने लिया है सहद सहद हमारे चेहरे के लिए ब्लीचिंग एजेंट का काम करता है और हमारे स्किन को फेर बनाता है और तीसरा मैंने लिया है दूद की मलाई दूद की मलाई हमारे स्कीन को मौस्चराइज करता है और हमारे चेहरे को बिल्कुल सॉफ्ट और मकमली बना देता है अब मैं आपको बताऊंगी कि इस पैक का इस्तेमाल कैसे करना है इस पैक को लगाने से पहले अपने चेहरे को अच्छी तरह से पानी से साफ कर ले इसके बाद इस पैक को अपने चेहरे पर लगाए और 2-3 मिनट तक अपने चेहरे पर हलके हाथों से स्क्रब करे और 2-3 मिनट बाद अपने चेहरे पर इसका दूसरा लेयर लगाए और लगा के 20 मिनट के लिए छोर दे 20 मिनट बाद अपने चेहरे को हलके गुनगुने पानी से धोले यह आपके चेहरे के रंगत को निखारेगा आम हमारे चेहरे के लिए बहुत ही अच्छा क्लिंजर का काम करता है और हमारे चेहरे से ब्लैक हेर्स को हटाता है हमारे तोचा में कसाव लाता है या हमारे चेहरे को मॉस्चराज करता है तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ से अर कीजिए थैंक यू बाई बाई